सभी लोगों को मेरा नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel OD study point में। तो प्यारे दोस्तों, आज की स्पेशल वीडियो में मैं बात करने वाला हूं IERT और Polytechnic दोनों में अंतर क्या होता है, चाहे placement के मामले में देखा जाए या Package के मामले में या Scholarship या Fees या Education, सारी चीज़ों के बारे में बिल्कुल डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाए कि IERT और Polytechnic दोनों में डिफरेंस क्या होता है। सबसे पहले बात करते हैं placement के बारे में। तो यहाँ से आप देख सकते हैं IERT college में टॉप कंपनीज placement के लिए आती हैं, जैसे TCS हो गया, विप्रो हो गया, इन्फोसिस हो गया, HCL हो गया, बिरला सॉफ्ट हो गया, महिंद्रा हो गया, टाटा मोटर्स हो गया। इस तरीके से टॉप कंपनीज placement के लिए आती हैं IERT college में। वहीं पर यदि मैं Polytechnic की बात करूँ, ध्यान में रखिएगा मैं IERT और गवर्नमेंट Polytechnic दोनों में डिफरेंस बता रहा हूँ। गवर्नमेंट Polytechnic कॉलेजों में इस तरीके से कंपनी जाती हैं, जैसे आपका महिंद्रा हो गया, आदित्य बिरला हो गया, टफ वर्क हो गया, MBPL हो गया, उसके बाद से इनकॉन हो गया। इस तरीके से कंपनी आती हैं गवर्नमेंट Polytechnic college में और ये टॉप कंपनी जाती हैं IERT college में। अभी आप IERT और Polytechnic दोनों के Package को सुनेंगे तो आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। यहाँ से अब बात करते हैं Package के बारे में। यहाँ से प्यारे दोस्तों आप देख सकते हैं IERT और Polytechnic दोनों के Package में कितना डिफरेंस होता है। IERT college का जो Package होता है चार लाख पर एनम से बारह लाख पर एनम होता है, यानी कि जो एवरेज Package होता है IERT का वो चार लाख पर एनम होता है और जो हाईएस्ट Package होता है बारह लाख पर एनम होता है। इससे एक दो लाख ज़्यादा भी हो सकता है। वहीं पर Polytechnic की बात करें, Polytechnic का जो एवरेज Package होता है वह छियानवे हज़ार पर ईयर, यानी कि छियानवे हज़ार पर ईयर यानी कि आठ हज़ार मंथली होता है। और जो हाईएस्ट Package होता है वह फोर लाख पर एनम यानी कि चार लाख प्रति वार्षिक। अब बात करते हैं प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं Scholarship के बारे में। तो IERT college का जो Scholarship आता है वह पैंतालीस से पचास हज़ार के बीच आता है, यानी कि जो एवरेज Scholarship होता है वह पैंतालीस हज़ार और हाईएस्ट की बात करें तो पचास हज़ार। वहीं पर जो Polytechnic college होता है, गवर्नमेंट Polytechnic college होता है, उसका Scholarship दस हज़ार से सोलह हज़ार के बीच आता है। नेक्स्ट बात करते हैं Fees के बारे में। तो IERT college का जो Fees होता है पैंसठ हज़ार रुपया प्रतिवार्षिक होता है और Polytechnic college का जो Fees है वो आपका दस हज़ार नौ सौ चालीस। यहाँ पर प्यारे दोस्तों दस हज़ार नौ सौ चालीस से किसी कॉलेज में दो चार सौ ज़्यादा या किसी कॉलेज में दो चार सौ कम, या फैसिलिटी के अनुसार लेते हैं। अब बात करते हैं प्यारे दोस्तों Education के मामले में।
दोस्तों, Education के मामले में देखा जाए तो IERT कॉलेजों में टॉप एजुकेटर के द्वारा आपको एजुकेट किया जाता है, यानी कि IERT college में इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा शिक्षा आपको दिया जाता है। और Polytechnic कॉलेजों में आपके बीटेक, एमटेक या Polytechnic होल्डर होते हैं जिनका एक्सपीरियंस दो चार साल होता है, वही पढ़ाते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं IERT और Polytechnic में कितना डिफरेंस है, चाहे placement के मामले में देखा जाए, चाहे Package के मामले में देखा जाए। हाँ, यह बात है कि IERT college का जो Fees स्ट्रक्चर है वह थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन प्यारे दोस्तों IERT college में यदि आपका एडमिशन हो जाता है तो समझ लीजिए बहुत बेटर आपका फ्यूचर होगा।